नमस्कार दोस्तों, राधे राधे सभी को, सभी का स्वागत है आज फिर से एक और शानदार सेशन पे। सबसे पहले तो आप सभी को बहुत बहुत बधाइयां SBI clerk prelims exam clear करने के लिए। ये जो वीडियो है ये स्पेसिफिकली उन स्टूडेंट्स के लिए है जो 25 और 4 मार्च को एग्जाम देने वाले हैं और जानना चाहते हैं कि सर बचे हुए दिन को मैक्सिमम तरीके से कैसे Utilize किए, किया जाए। तो बच्चों से रिक्वेस्ट है, टाइम बचाने के लिए 1.5x पे आप ये वीडियो पूरा का पूरा देखिएगा, एंड तक देखिएगा। सेशन पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। जितने भी रिकमेंडेशंस है या जो भी मैं सजेशंस दूंगा उन सभी का जो रेस्पेक्टिव लिंक्स है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो चेकआउट जरूर कीजिएगा। और आप अपनी तरफ से कुछ एक्स्ट्रा पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करना ना भूलें। तो बिना किसी देरी के let's start the session. सबसे पहले अपने बात कर लेते हैं कि इस बार SBI clerk mains क्यों सबसे ज्यादा डिफरेंस है। सबसे पहली चीज, इतने सारे बच्चे कैसे सेलेक्ट हो गए सर? मतलब मेरे पास इतने सारे बच्चों के कमेंट है कि सर हमने तो Current Affairs पढ़ा ही नहीं, हमारा तो पेपर ही अच्छा नहीं गया था, हमारा सिलेक्शन कैसे हो गया? कुछ स्टेट्स को छोड़ के, जैसे कि केरला है, वेस्ट बंगाल है और इवन महाराष्ट्र भी है, इन कुछ स्टेट्स को छोड़ के बाकी सभी जगहों पर अब नॉर्मली लो कट ऑफ की है। तो इसकी दो संभावनाएं हो सकती है। एक तो कि इन्होंने नंबर ऑफ वैकेंसीज बढ़ा दी, एक तो इन्होंने नंबर ऑफ वैकेंसीज बढ़ा दी। दूसरी संभावना हो सकती है कि इन्होंने मेंस के लिए जो नंबर ऑफ टाइम्स जो वन इज टू टेन होता है वो हो सकता है वन इज टू फिफ्टीन या इवन वन इज टू ट्वेंटी कर दिया हो। तो दोनों में से कुछ भी हो सकता है। अब क्या होगा हमें नहीं पता, हमारे हाथ में नहीं है। और ये हमारा वो हमारी यार जो हमारी जो ड्यूटी है अभी करंटली, हमारी जो यहाँ पे जिसे कहते हैं कि कर्तव्य क्या है सर हमारा एज ए स्टूडेंट, हमारा है कि सर हमें 200% देना है। सब भूल जाओ यार, दुनिया भूल जाओ कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, कौन कौन सा मैच चल रहा है, कौन सी फिल्म आ रही है, कौन सी नई सीरीज आई है, कौन सा नया वायरल मीम है, कौन सी नई हॉट टॉपिक है। को हाँ मतलब Current Affairs के लिए तो इंपॉर्टेंट है वो, but just for your entertainment purpose वो सारी चीजें भूल जाओ, खुद को पैक कर लो कमरे के अंदर, सब भूल के गायब हो जाओ इन बच्चे हुए जितने भी दिन है ना उनके लिए, और इतनी पढ़ाई करो कि खुद को भी सरप्राइज कर दो, है ना। तो उसी के लिए आप लोगों के लिए मैं रूटीन लेकर आया हूं। दो डेट्स है अपने पास, 25 फरवरी 4 मार्च। 25 फरवरी क्योंकि आज ये 16 तारीख को मैं वीडियो बना रहा हूं, 9 दिन बचे। 4 मार्च वालों के लिए 17 दिन बचे हैं। ये आगे 13 प्लस 4 क्या लिखा है ये मैं आपको एंड में बता दूंगा, ठीक है जी। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले अपने बात करेंगे Current Affairs के बारे में, क्योंकि वो सबसे ज्यादा हॉट टॉपिक है। अच्छा सर कितने घंटे पढ़ना है? भाई एक चीज मैं पहले ही बता देता हूं, जो बच्चा 12 घंटे नहीं पढ़ पा रहा है ना वो ये वीडियो ना देखे, ना वो पढ़ाई करे। 12 घंटे बचे हुए दिन में आप नहीं पढ़ सकते तो इसका मतलब आप सिलेक्शन के लायक नहीं है अकॉर्डिंग टू मी। भूल जाओ ना यार सब कुछ, सिर्फ खाओ पियो दो, है ना, बाकी पढ़ाई करो, बाकी बच्चे भी पूरे टाइम अच्छी नींद लो, नींद इंपॉर्टेंट है, नींद बहुत ज्यादा सेक्रीफाइस नहीं करना। जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि यार अपने आठ नहीं तो सात घंटे अपने बढ़िया सोए, बाकी खाना पीना और बाकी सारी चीजें करना, उसमें कितना टाइम लग जाता है, वो दो घंटे लग जाएंगे, उससे ज्यादा थोड़ा ना लगता है। तो सात दो का चलो तीन ले लो, दस घंटे हो गए, पीछे कितने बचे, चौदह घंटे। ये चौदह घंटे में से बारह घंटे नहीं निकाल सकते आप, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट निकाल सकते हो। बारह घंटे की मैं आप सभी से मिनिमम एक्सपेक्टेशन रखता हूं। और यार जान लगा दो ना, इससे तगड़ा मौका मान लो। दो अपने ने दो संभावनाओं की बात की थी, या तो सर वन इस टू फिफ्टीन या वन इस टू ट्वेंटी ले लिया, तो कंपटीशन बहुत तगड़ा रहने वाला है उस सिचुएशन में तो। बट अगर दूसरी संभावना होगी तो दूसरी कौन सी, अगर नंबर ऑफ वैकेंसीज बढ़ गई तो, तो, तो सर हमारे पास बहुत तगड़ा मौका होगा, बहुत सुनहरा मौका होगा, क्योंकि इसके बाद तो इंटरव्यू भी नहीं है। प्लस ये अपने मेन लिस्ट में ना भी आए तो ये लोग तो वेटिंग लिस्ट भी निकालते हैं। सोच रहे हो आप ये बात? तो यार इससे तगड़ा अपॉर्चुनिटी अपने को नहीं मिल सकती, मौका हाथ से मत जाने देना, ये रिक्वेस्ट है मेरी सभी से। तो क्या करेंगे, अब बारह घंटे तो निकालेंगे सर, बारह से भी आपको ज्यादा पढ़ के दिखा देंगे, तब मजा आएगा, है ना। तो स्टार्ट करते हैं Current Affairs के साथ। Current Affairs में दो कैटेगरी है यार, प्रिपेयर्ड, नॉट प्रिपेयर्ड। इसका मतलब एक बच्चा वो जो ऑलरेडी Current Affairs की प्रिपरेशन करते आ रहा था, जो बिल्कुल सही तरीका, और एक जो जिसने उम्मीद ही नहीं की थी तो वो बिल्कुल ही नहीं पढ़ रहा था। तो सबसे पहले प्रिपेयर्ड की बात कर लेते हैं। प्रिपेयर्ड वाले ऑलरेडी लास्ट फोर मंथ्स का, if not five months, four revision कर रहे हैं, तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये चार महीने आपके ऑलरेडी काफी हद तक तैयार हो चुके हैं, या इन द प्रोसेस है, रिवीजन चल रही है उनकी बढ़िया वाली। और फरवरी से काफी बच्चे पूछ रहे थे सर कितना पढ़े, तो जिन बच्चों का पच्चीस फेब को है वो पहले दो वीक्स का आप पढ़ के चले जाना, ठीक है, सफिशिएंट होगा, पहले दो वीक्स फरवरी का पढ़ लेना। अब सर ये पढ़े कहां से, इसके लिए मेरा सजेशन है, आपके कोई भी प्लेटफॉर्म हो सकता है, अलग भी हो सकता है, मैं सजेस्ट करता हूं AffairsCloud का। AffairsCloud का एनुअल प्लान नहीं है तो ले लेना, बहुत यूजफुल होगा, बहुत सस्ता है। कोड virtuous लगाओगे तो फर्दर टेन परसेंट का, दस परसेंट आपको फर्दर डिस्काउंट मिल जाएगा। और यहां से जो प्रिपेयर्ड बच्चे हैं ऑलरेडी वीकली पीडीएफ्स निकाल रहे हैं, वीकली पीडीएफ्स का, वीकली पीडीएफ्स का इनका रिवीजन चल रहा है। साथ ही साथ जो एक इनकी मंथली एमसीक्यू आती है, मंथली हर महीने की एमसीक्यू आती है, वो कर रहे हैं, और इनके क्विजेस वगैरह वो देते जाते हैं, ठीक है जी। और अभी शनिवार को, अभी सैटरडे को, कल ही है ना सैटरडे सत्रह तारीख को, सैटरडे को ये revision slash exam PDF specifically for SBI clerk mains निकालने वाले हैं। बहुत तगड़ी रिवीजन पीडीएफ रहने वाली है वो, है ना। वो पीडीएफ मैं सजेस्ट करूंगा नॉट प्रिपेयर्ड वाले कैंडिडेट्स के लिए, क्योंकि उनके पास अब समय नहीं है कि बहुत ज्यादा डिटेल में कर पाए। तो उनको मैं सजेस्ट करूंगा कि यार दिसंबर जनवरी प्लस फरवरी के दो वीक्स इतना आप अच्छे से कर जाना, अच्छे से तैयार करके चले जाना। साथ ही साथ जो रिवीजन एग्जाम पीडीएफ आए उसको, जो सैटरडे को आए उसको अच्छे से निकाल लेना। कहां से निकालना है? AffairsCloud से।
ऐप का नाम है CareersCloud, जैसे मैंने कहा सजेशन जो भी दूंगा वो सब लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। 10% का discount using the code virtuous. कितने घंटे पढ़ना है सर इसके लिए? मेरा सजेशन है 16 तारीख से लेके 21 तारीख तक आप 2.5 घंटे दो इसको। और पढ़ाई का मतलब पढ़ाई है यार बॉस, व्हाट्सएप, इंस्टा, यूट्यूब, देखला फलाना ये सब हटाओ यार, डिलीट कर दो। 9-10 दिन की बात है, डिलीट कर दो ये सब, देखना भी नहीं है कि क्या है यार, देखे तो लूप होल है वो, वो चलता रहेगा, चलते कभी निकल ही नहीं पाओगे उस साइकिल से, और इतना टाइम वेस्ट हो जाएगा पता भी नहीं चलेगा। फिर अफसोस गिल्ट में जाओगे, गिल्ट ट्रिप में चले जाओगे, क्यों कर लिया यार मैंने ऐसा। ये सब चक्कर में फंसना ही नहीं अपने को, सब उड़ा दो, सिर्फ पढ़ाई वाली चीजें अपने पास होनी चाहिए। और 2.5 घंटे पढ़ना है मतलब 2.5 घंटे पढ़ना है, उसका 1 मिनट भी खराब नहीं करना अपने को, ठीक है। तो 2.5 घंटे 16 से लेके 21 फरवरी तक, अब 22 से 24 इन 3 दिन कितने पढ़ेंगे, तब सर अपने पांचवा गियर लगा देंगे। हाँ जी, पांचवा गियर लगा देंगे, 5-5 घंटे पढ़ेंगे अब अपने। फिर कितने दिन के लिए? 3 दिन के लिए। तगड़ा वाला रिवीजन होगा, तगड़ा वाला रिवीजन होगा, 5 घंटे डेली वाला। टोटल रफली मैंने 30 आवर्स बताए किन के लिए? 25 फरवरी। तो सर 4 मार्च वालों के लिए, उनके लिए एंड में सारी बस बातें सुनते जाओ, एंड में बस एक पॉइंट बोलूंगा, 4 मार्च वालों को सारी बातें समझ आ जाएगी। ये बातें सुनते जाओ, आपके भी काम की है। 4 मार्च वालों को एक चीज बोलूंगा, उसमें सब समझ आ जाएगा, ठीक है। सोर्स वगैरह बता दिया, प्रिपेयर्ड नॉट प्रिपेयर्ड का भी बता दिया, कहां से कितना कितना करना है, टाइम कितना देना है, कितने से कितने पीरियड तक कितने देना है और कितने से कितने देना है, सब क्लियर। चलो जी नेक्स्ट मूव करते हैं। हमारा जो सब्जेक्ट है जो हम पढ़ाते हैं हमारे प्लेटफॉर्म पे, वो है क्वांट्स एंड रीजनिंग। कैसे करें? सबसे पहले पेड का मैं ऐसा अल्टीमेट, ऐसा अल्टीमेट सजेशन दे रहा हूं जिसके बाद फिर आपको कोई नहीं रोक पाएगा। SBI clerk mains 2023 प्लस 2022 वाला अल्टीमेट प्रैक्टिस कोर्स, इसमें 2023 की भी जो क्लर्क मेंस की प्रैक्टिस जितने सेशंस हैं वो आ रहे हैं, और 22 का भी जो हमने क्रैश कोर्स करवाया था मेंस का वो भी इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो मान के चलो रीजनिंग के 60 सेशंस, रीजनिंग के 60 और क्वांट्स के भी टोटल कितने 60 सेशंस है मेंस के, 60-60 सेशन, इतनी सारी प्रैक्टिस है। अब फ्री में सर करना चाहें तो फ्री में फिर आप यूट्यूब पे, हमारा जो यूट्यूब चैनल जिस पे देख रहे हो आप, इसके एम थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री प्लेलिस्ट की जो लेटेस्ट सेशंस है ना उनको आप कंप्लीट करना स्टार्ट कर देना, ठीक है जी, वो आप कंप्लीट करना स्टार्ट करें। और अगर आप पेड वाला लेना चाहते हैं तो कोड मत भूलिएगा, कोड लगा दीजिएगा क्या, VT20, और कितने रुपए का पड़ेगा, ओनली फॉर 479 रुपीज। यार 480 रुपए क्या ही होते हैं आजकल, 480 रुपए में क्या आता है आप बताओ। हाँ जी, आजकल 480 रुपए में कुछ आता है क्या? नहीं सर, 480 रुपए में आजकल कुछ नहीं आता है, आजकल 480 रुपए में कुछ नहीं आता है। पर आपको क्या आ रहा है, हो सकता है इस कोर्स के बाद आपकी पूरी पूरा का पूरा चेंज हो जाए सिनेरियो, है ना। और पढ़ाया मैंने उसी तरीके से है इसके अंदर यार, तो ये आप ले सकते हैं, यूट्यूब वाला है। अब आता है कि सर कितना कितना टाइम दे, 16 से 21 साढ़े तीन घंटे ईच, साढ़े तीन घंटे क्वांट, साढ़े तीन घंटे रीजनिंग। फिर लास्ट थ्री डेज 22 से 24 में ढाई ढाई घंटे, क्योंकि Current Affairs को अपने को एक्स्ट्रा टाइम देना है, Current Affairs को एक्स्ट्रा टाइम देना है, ठीक है जी। तो ये मेरा सजेशन है फॉर क्वांट्स एंड रीजनिंग। अब नेक्स्ट जो पॉइंट आता है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है मॉक्स के रिगार्डिंग कि सर मॉक्स कैसे कैसे देने। तो सबसे पहले तो मैं सोर्स सजेस्ट कर देता हूं। तो मेरा जो प्राइमरी सोर्स जो सजेशन का रहता है फॉर मॉक्स, दैट इज गाइडली का। गाइडली का यहाँ पे कोड भी मैंने लिख दिया virtuous, 12% का सीधा ऑफ मिल जाएगा, 12% का सीधा ऑफ मिल जाएगा, देख लीजिएगा 12% का सीधा ऑफ मिलेगा using the code virtuous. Paper से पहले 3 सेक्शनल मॉक्स और 3 फुल मॉक्स आपको निकालने हैं, वो आपके अकॉर्डिंग है कैसे आप कहाँ पे निकाल के अपने टाइम टेबल के अकॉर्डिंग करो। पर पेपर से पहले मैं चाहता हूं 3 सेक्शनल 3 फुल चाहता हूं आप लोगों से फॉर ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी स्टूडेंट्स, ठीक है जी। एडिशनल रिकमेंडेशन भी दे देता हूं कि सर गाइडली का ऑलरेडी कर लिया है, गाइड एग्जॉस्टेड है, तो फिर मैं स्मार्ट कीड़ा और ओलीबोर्ड का सजेशन करूंगा। इधर से आप कर सकते हैं। ओलीबोर्ड में अपना कोड भी है D H R U V, D H R U V, ten percent off, ten percent off. ये क्या आ गया भाई, ये कौन सा शेप बन गया? हाँ, 10% सीधा सीधा ऑफ मिल जाएगा, ठीक है जी। तो ये एक्स्ट्रा सजेशंस रहेंगे, 3 सेक्शनल, तीन फॉर, तीन अपने फुल मॉक्स। और एनालिसिस समझा देता हूं मैं। एनालिसिस ऐसे करना है, ये नहीं कि बचा हुआ पूरा पेपर ही सॉल्व करते रहना, बहुत मुश्किल सवाल, उसमें टाइम वेस्ट मत करना। बहुत जो टफ क्वेश्चंस है ना उनमें अब बचे हुए दिनों में टाइम वेस्ट मत करना, अननेसेसरी टाइम वेस्ट होगा। जितना 2 घंटे में प्रैक्टिस कर सकते हैं वो 2 घंटे में से हो सकता है पता चले वो मुश्किल सवाल के कारण 1 घंटे की प्रैक्टिस निकल रही है। तो बहुत ज्यादा मुश्किल सवालों को तो स्किप करो, उनको बाद में भी चाहे मत सॉल्व करो, पर डुएबल डुएबल वालों का एनालिसिस प्रॉपर करो अपना। देखो कि यार मैंने सीक्वेंस ऑफ अटेम्प्ट मेरा कैसा है, राउंड 1 राउंड 2 स्टाइल में मैं कर पा रहा हूं कि नहीं कर पा रहा। इसके अलावा सिली मिस्टेक्स में से कि, कितनी हो रही है, कोई पर्टिकुलर टॉपिक है जिसमें प्रॉब्लम हो रही है। अच्छा, अब कुछ नया मत उठाना कि सर ये टॉपिक में प्रॉब्लम है, इस पे बैठ के मैं करूंगा, इसमें तैयार नहीं, नहीं, उसके लिए अब समय नहीं बचा है। जो ठीक है उसको थोड़ा प्रैक्टिस करके और बेटर करना है, जो खराब है उसको तो अब छोड़ दो, उसका अब कुछ नहीं हो सकता, उसको जाने दो, बट जो अच्छा है उसको और ज्यादा फाइन ट्यून करके जबरदस्त बनाना है अपने को, है ना। तो एनालिसिस प्रॉपर करके। अब बच्चों का सवाल आता है कि सर फाइनली इंग्लिश में क्या किया जाए, तो यार इंग्लिश के लिए आप जो भी टीचर को फॉलो करते हैं ना उनसे आप पूछिएगा कि क्या सेटअप रहना चाहिए। बाकी आर्स आप बचा हुआ आर्स इंग्लिश को दे सकते हैं, जैसे कि 3.5 घंटे फर्स्ट वो 6 डेज के लिए, जैसे कि उसमें था लास्ट 3 डेज के लिए 2.5 आवर्स, टाइम के सेंस में मैंने बता दिया आपको, बाकी कंटेंट फॉर्म में बाकी चीजें वो आप अपने रेस्पेक्टिव टीचर से पूछिएगा जिनको भी आप फॉलो करते हैं। पहले छह दिन साढ़े तीन घंटे, आखिरी तीन घंटे, आखिरी तीन दिन ढाई घंटे आप पढ़ेंगे फॉर ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी। अपने टीचर से आप कंफर्म कर लीजिएगा कि सर कैसे कैसे क्या क्या करना है, जो भी मैम है सर है। अब सवाल आता है कि सर चार मार्च वालों के लिए तो कुछ आपने बताया नहीं। जो भी मैंने सिस्टम बताया है यहां पर नाइन डेज को कैसे मैंने डिवाइड किया था, सिक्स प्लस थ्री में। हाँ जी, सिक्स प्लस थ्री में था। अब चार मार्च वालों को क्या करना है, आपके जो ये सत्रह दिन है ना उनको थर्टीन प्लस फोर में डिवाइड कर दो। मतलब जो चीजें छह दिन में की जा रही थी यहां पर वो तेरह दिन में की जाएगी, जो यहां पर तीन दिन में काम की, किया जा रहा था वो यहां पे चार दिन में काम किया जाएगा। ठीक है जी, कि छह दिन जो अपने ने मैंने आपसे काम करने के लिए कहा था चार मार्च वालों को वो तेरह दिन तक करना है। लास्ट तीन दिन में जो मैंने काम बोला था वो चार मार्च वालों को लास्ट चार दिन तक करना है। तो ये स्ट्रैटेजी आप फॉलो कीजिए और देखिए क्या गजब का जबरदस्त रिजल्ट आता है। बाकी यूट्यूब की क्लासेस होने वाली है और अब तो बहुत जबरदस्त वाली होने वाली है क्योंकि बहुत सारे बच्चे एग्जाम देने वाले हैं, तो मजा आएगा। यूट्यूब की क्लास कितने बजे होगी सर? आज लाइव सेशन रहेगा आज शाम को पांच बजे, फाइव पी एम पे जुड़ना मत भूलिएगा। क्वांट्स की भी क्लास हो रही है सुबह दस बजे, सुबह दस बजे सिंह सर क्वांट्स की क्लास ले रहे हैं अभी करंटली, और मैं अभी आज रीजनिंग की ले रहा हूं पांच बजे। ये टाइम वैसे चेंज हो जाएगा उन्नीस फरवरी से क्योंकि हमारा नया कोर्स स्टार्ट होने वाला है, तो फिर वो टाइम चेंज हो जाएगा, बट अभी के लिए मैं बता रहा हूँ अभी के लिए पांच बजे का है। ठीक है जी, चलो जी, तो जितने भी मैंने सजेशंस दिए उन सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में चेकआउट जरूर कीजिएगा। आपकी तरफ से कोई फर्दर क्वेरी है कि सर आपने हमारी ये वाली क्वेरी तो ली नहीं, तो वो उस पर फिर मैं आगे वीडियो बनाऊंगा, बट उसके लिए आपको कमेंट करके मुझे बताना पड़ेगा। ठीक है जी, तो सभी को बेस्ट ऑफ लक। तैयारी बहुत अच्छे से करो, ऐसे करो कि खुद को सरप्राइज करो, ऐसे करो कि आसपास के लोग देख के दंग हो जाए कि भाई ये इंसान गायब कहां हो गया, अभी तो यहीं कहीं घूम रहा था, अब कहां चला गया, गायब हो गया सर। वो कहां गायब हो गया? अपनी प्रिपरेशन में, अपनी ड्यूटी में, अपने कर्तव्य में इतनी तरीके से, इतनी तरीके से खुद को झोंक दो कि लोगों को पता ही ना चले कि कहां गया, और फिर ऐसे निकलो कि सब सरप्राइज रह जाएं कि अरे भाई ये क्या कर दिया इसने, ये तो बहुत जबरदस्त कर गया। तो वो काम करने के लिए उस लेवल की मेहनत करनी पड़ती है यार, सिर्फ सोचने से नहीं होता, सिर्फ सोचने से कुछ नहीं होता है, उस लेवल की मेहनत भी करनी पड़ेगी तो ही वो रिजल्ट मिलेगा। ठीक है जी, तो उस लेवल की मेहनत करो, जो जो सजेशंस उनको अच्छे से अच्छे से इंप्लीमेंट करो। Now that's all for today session. Radhe Radhe.